जय श्री राधे भक्तों, आज हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं श्री सूर्य अथर्वशीर्षम हिंदी में। तो चलिए शुरू करते हैं। हे देवगण, हम भगवान का आराधन करते हुए कानों से कल्याणमय वचन सुने, नेत्रों से कल्याण ही देखें, सुदृढ़ अंगों एवं शरीर से भगवान की स्तुति करते हुए हम लोग जो आयु आराध्य देव परमात्मा के काम आ सके उसका उपभोग करें। सब ओर फैले हुए सुयश वाले इंद्र हमारे लिए कल्याण का पोषण करें। संपूर्ण विश्व का ज्ञान रखने वाले पूषा हमारे लिए कल्याण का पोषण करें। अरिष्टों को मिटाने के लिए चक्र सदृश शक्तिशाली गरुड़ देव हमारे लिए कल्याण का पोषण करें तथा बुद्धि के स्वामी बृहस्पति जी भी हमारे लिए कल्याण की पुष्टि करें। परमात्मन हमारे त्रिविध ताप की शांति हो। हरि ही ओम। अब सूर्य देव संबंधी अथर्वांगी रस मंत्रों का व्याख्यान करेंगे। इसके ब्रह्मा ऋषि हैं, गायत्री छंद हैं, आदित्य देवता हैं, हंसः सोहम अग्नि नारायण युक्त बीज हैं, रल्लेखा शक्ति हैं, व्यदादि सृष्टि से संयुक्त कीलक है। चारों प्रकार के पुरुषार्थों की सिद्धि में इस मंत्र का विनियोग किया जाता है। छह स्वरों पर आरूढ़ बीज के साथ छह अंगों वाले लाल कमल पर स्थित सात घोड़ों वाले रथ पर सवार हिरण्यवर्ण चतुर्भुज और चारों हाथों में क्रमशः दो कमल तथा वर और अभय मुद्रा धारण किए। काल चक्र के प्रणेता श्री सूर्य नारायण को जो इस प्रकार जानता है निश्चय पूर्वक वही ब्रह्मवेत्ता है। जो प्रणव के अर्थभूत सच्चिदानंदमय और भूः भुवः एवं स्वः रूप से त्रिभुवनमय हैं, संपूर्ण जगत की सृष्टि करने वाले उन भगवान सूर्य देव के सर्वश्रेष्ठ तेज का हम ध्यान करते हैं, जो हमारी बुद्धियों को प्रेरणा प्रदान करे। भगवान सूर्य नारायण संपूर्ण जंगम और स्थावर जगत के आत्मा हैं। निश्चय पूर्वक सूर्यदेव से ही ये भूत उत्पन्न होते हैं। सूर्यदेव से ही यज्ञ, बादल, अन्न, बलवीर्य एवं आत्मा का आविर्भाव होता है। हे आदित्य, आपको हमारा नमस्कार है। आप ही केवल कर्म करता हैं, आप ही प्रत्यक्ष ब्रह्म हैं, आप ही प्रत्यक्ष विष्णु हैं, आप ही प्रत्यक्ष रुद्र हैं, आप ही प्रत्यक्ष ऋग्वेद हैं, आप ही प्रत्यक्ष यजुर्वेद हैं, आप ही प्रत्यक्ष सामवेद हैं, आप ही प्रत्यक्ष अथर्ववेद हैं।
आप ही समस्त छंद स्वरूप हैं। आदित्य से वायु उत्पन्न होती है, आदित्य से भूमि उत्पन्न होती है, आदित्य से जल उत्पन्न होता है, आदित्य से ज्योति अर्थात अग्नि उत्पन्न होती है, आदित्य से आकाश और दिशाएं उत्पन्न होती हैं, आदित्य से देवता उत्पन्न होते हैं, आदित्य से वेद उत्पन्न होते हैं। निश्चय ही ये आदित्य देवता ही इस ब्रह्मांड मंडल को तपाते हैं। वे आदित्य ब्रह्म हैं। आदित्य ही अंतःकरण अर्थात मन, बुद्धि, चित्त एवं अहंकार रूप हैं। आदित्य ही व्यान, समान, उदान, अपान और प्राण, इन पांचों प्राणों के रूप में विराजते हैं। आदित्य ही श्रोत्र, त्वचा, चक्षु, रसना एवं घ्राण, इन पांच इंद्रियों के रूप में क्रियाशील हैं। आदित्य देव ही वाक, पाणी, पाद, पायु एवं उपस्थ, इन पांचों कर्मेंद्रियों में भी हैं। आदित्य ही शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये ज्ञानेंद्रियों के पांच विषय हैं। आदित्य ही वचन, आदान, गमन, मल त्याग एवं आनंद, ये कर्मेंद्रियों के पांच विषय हैं। आनंदमय, ज्ञानमय एवं विज्ञानमय आदित्य देव ही हैं। मित्र देवता एवं सूर्य देव को नमस्कार है। हे प्रभु, आप मृत्यु से मेरी रक्षा करें। दीप्तिमान तथा विश्व के कारण रूप सूर्य नारायण को नमस्कार है। सूर्य देव से संपूर्ण चराचर जीव उत्पन्न होते हैं। सूर्य के द्वारा ही उनका पालन होता है। अंत में सूर्य में ही वे लय को प्राप्त होते हैं। जो सूर्य नारायण हैं वही मैं भी हूँ। सविता देवता हमारे नेत्र हैं एवं पर्व के द्वारा पुण्यकाल का आख्यान करने के कारण जो पर्वत नाम से प्रसिद्ध हैं, वे सूर्य ही हमारे चक्षु हैं। सबको धारण करने वाले धाता नाम से प्रसिद्ध हैं, वे आदित्य देव हमारे नेत्रों को दृष्टि शक्ति प्रदान करके धारण करें। श्री सूर्य गायत्री, हम भगवान आदित्य को जानते हैं। हम सहस्त्र किरणों से मंडित भगवान सूर्य नारायण का ध्यान करते हैं। वे सूर्य देव हमें प्रेरणा प्रदान करें। हमारे पीछे सविता देवता हैं, आगे सविता देवता हैं, बाएं सविता देवता हैं और दक्षिण भाग में भी तथा ऊपर नीचे भी सविता देवता हैं। सविता देवता हमारे लिए सब कुछ उत्पन्न करें, सभी अभीष्ट वस्तुएं दें। सविता देवता हमें दीर्घायु प्रदान करें। ओम ये एकाक्षर मंत्र ब्रह्म है। घृणी ये दो अक्षरों का मंत्र है। सूर्य ये दो अक्षरों का मंत्र है। आदित्य इस मंत्र में तीन अक्षर हैं। इन सबको मिलाकर सूर्य नारायण का अष्टाक्षर मंत्र ओम घृणि सूर्य आदित्योम बनता है।
यही अथर्वांगिरस सूर्य मंत्र है। इस मंत्र का जो प्रतिदिन जप करता है वही ब्रह्मवेत्ता होता है, वही ब्राह्मण होता है। सूर्य नारायण की ओर मुख करके इसे जपने से महाव्याधि के भय से व्यक्ति मुक्त हो जाता है, उसका दारिद्र्य नष्ट हो जाता है, अभक्ष्य भक्षण से पवित्र होता है, अगम्य गमन से पवित्र होता है, पतित संभाषण के दोष से पवित्र होता है, असत्य भाषण के दोष से पवित्र होता है। मध्यान्ह में सूर्य की ओर मुख करके इसका जप करें। इस प्रकार करने से मनुष्य सद्यः उत्पन्न पांच महापातकों से छूट जाता है। ये सावित्री विद्या है। इसकी जिस किसी अपात्र से कुछ भी प्रशंसा ना करें। जो महाभाग इसका प्रातःकाल पाठ करते हैं वे भाग्यवान हो जाते हैं। उन्हें गौ इत्यादि पशुओं का लाभ होता है। वे वेद के अभिप्राय को जानने वाले होते हैं। इसका त्रिकाल जप करने से सैकड़ों यज्ञों का फल प्राप्त होता है। जो सूर्यदेव के हस्त नक्षत्र में रहते समय अर्थात अश्विन मास में इसका जप करता है वह महामृत्यु से तर जाता है। जो इस प्रकार से जानता है वह महामृत्यु से तर जाता है। तो भक्तों, ये था श्री सूर्य अथर्वशीर्ष हिंदी में। नमो नारायण।